हेलो दोस्तों, AR.ELECTRONICS में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं बहुत दिनों बाद एक वीडियो डाल रहा हूँ। ये हमारे पास बजाज का इंडक्शन आया था। मैंने देख सकते हो, मैंने इसमें Power Supply दे दी है, देख सकते हो आप, और ये हमें कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा। दोस्तों देख सकते हो, ये मैंने सीरीज बोर्ड में से Power Supply दी है और इसने हमें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया। तो दोस्तों इसके हम सबसे पहले स्क्रू खोल लेते हैं। तो दोस्तों आपको पता ही है, मैं आज बहुत दिनों बाद अपने चैनल पर कोई वीडियो डाला हूँ। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने इसे इंडक्शन को खोल लिया, देख सकते हो आप, ये हमारा बजाज का इंडक्शन है। तो इस तो दोस्तों सबसे पहले हम पैनल कंट्रोल एक साइड रखते हैं और उसके बाद दोस्तों ये हमें अपने कोयल के स्क्रू खोल लेने हैं और उसके बाद इसका हमें जैक हटा लेना है। और ये देख सकते हो, इसके बाद ये हमें अपने मदरबोर्ड के स्क्रू भी खोल लेने हैं। तो मैंने फास्ट करके खोल लेता हूँ दोस्तों, मैंने ये वीडियो फास्ट कर दिया है, देख सकते हो आप, ताकि वीडियो में ज़्यादा टाइम ना लगे और वीडियो लंबी ना हो। तो उसके बाद दोस्तों ये हमें अपने फ़ैन की वायर भी हटा लेनी है। ये देख सकते हो, ये हमारा बजाज का मदरबोर्ड है, ये एसएमडी मदरबोर्ड है दोस्तों हमारा। और हमारी फ्यूज वायर भी उड़ी हुई है, देख सकते हो आप। तो इसके सबसे पहले हम इसकी सफाई कर लेते हैं दोस्तों। और ये सेंसर हम अपना एक साइड रखते हैं। और ये देख सकते हो इसका फ्यूज हमारा उड़ा हुआ है, देख सकते हो आप, मैं आपको नज़दीक करके दिखा रहा हूँ। ये फ्यूज वायर लगी हुई थी दोस्तों इस पर पहले और वो बिल्कुल उड़ गई है। तो सबसे पहले दोस्तों हम अपना आईजीबीटी चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हो, ये हमारा आईजीबीटी बीप का साउंड दे रहा है। और दूसरे पॉइंट भी चेक कर लेते हैं, तो ये भी दोस्तों बीप का साउंड दे रहा है, शॉर्टिंग दिखा रहा है। तो ये हमारा आईजीबीटी शॉर्ट है। तो सबसे पहले हम इनके स्क्रू खोल लेते हैं। आईजीबीटी को सबसे पहले हम दोस्तों बाहर निकालेंगे और ये अपना हम आईजीबीटी सबसे पहले बाहर निकालते हैं दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों इसे चेक करेंगे शॉर्टिंग दिखा रहा है या नहीं। तो ये हमने आईजीबीटी बाहर निकाल लिया है और उसको दोस्तों हम अपने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पर सेट करके दोबारा चेक करेंगे। तो ये देख सकते हो दोस्तों आप, बीप का साउंड दे रहा है हमारा, देख सकते हो आप दोस्तों, बिल्कुल क्लियर साउंड आ रहा है बीप का। और मैंने तीनों पॉइंट पर चेक कर लिया है, ये हमारा तीनों पॉइंट पर ही बीप का साउंड दे रहा है। तो ये हमारा आईजीबीटी शॉर्ट है। उसके बाद दोस्तों हम इसमें Power Supply दे के देखेंगे, कुछ और तो हमारी शॉर्टिंग नहीं है। तो सबसे पहले हम इसमें एक फ्यूज वायर जोड़ लेते हैं, तो इसको हम हटा लेते हैं और हमें एक हल्की सी वायर इस पर फिर से जोड़ लेते हैं। ये देख सकते हो मैंने ये बारीक सी वायर फ्यूज वायर जोड़ दी है इस पर। और उसके बाद दोस्तों हम इसे चेक करेंगे, ये देख सकते हो। और उसके बाद दोस्तों हम इसमें Power Supply दे के देखेंगे।
तो ये देख सकते हो जैसे मैंने इसमें Power Supply दी तो ये हमारा हल्का सा सीरीज बल्ब जल रहा है। तो दोस्तों इसमें घबराने वाली बात नहीं है, ये बजाज का इंडक्शन ऐसे ही हमारा इसमें हल्का सा सीरीज बल्ब जलता है। तो इसमें हम सबसे पहले आई जी बी टी लगा लेते हैं और उसके बाद दोस्तों अपनी हीट सिंक को हम रखकर इसके स्क्रू खींच लेते हैं। दोस्तों मैं इसकी सेटिंग करता हूँ और स्क्रू दोस्तों मैं फास्ट करके खींच लेता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। और उसके बाद दोस्तों ये हमें अपने मदरबोर्ड वाला भी स्क्रू खींच लेना है, तो मैं ये मदरबोर्ड वाला स्क्रू भी खींच लेता हूँ। और उसके बाद दोस्तों हम इस पर अपने आई जी बी टी पर सोल्डरिंग कर लेनी है। तो इसे मैं फुल टाइट कर देता हूँ दोस्तों, हमारा ये आई जी बी टी लूज़ ना हो हीट सिंक से। तो उसके बाद दोस्तों मैं इस पर सोल्डरिंग कर दूँगा। ये देख सकते हो मैं इस पर सोल्डरिंग कर रहा हूँ। सोल्डरिंग करने के बाद दोस्तों इसे हमें एक दफ़े फिर से चेक कर लेना है। तो ये हमने कनेक्टिविटी मोड पर मीटर लगाया और इसे हम चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा कोई भी बीप का साउंड नहीं आ रहा है और ये हमारा आई जी बी टी बिल्कुल ओके है। तो इसमें मैं पावर दे के देखता हूँ तो ये हमारा फिर भी हल्का सा सीरीज बल्ब जल रहा है। तो दोस्तों इसमें हमें सबसे पहले अपना पैनल कंट्रोल लगा लेना है। ये बजाज का इंडक्शन दोस्तों बगैर पैनल कंट्रोल के हमें कोई भी साउंड सुनाई नहीं देने को मिलता इसमें। तो दोस्तों ये सबसे पहले मैंने इसमें अपना इंडक्शन पैनल कंट्रोल लगा लिया है और ये देख सकते हो जैसे मैंने पावर दी इसमें ये हमारा बीप का साउंड आ गया इसमें, देख सकते हो दोस्तों आप, और ये हमारा चल गया है। तो इसे मैं सबसे पहले ऑन करता हूँ, ये देख सकते हो। तो दोस्तों हम इसकी सबसे पहले पावर कट करके इसे फिट कर लेते हैं। ये हमारा चल गया है। तो दोस्तों इसे मैं फास्ट करके सबसे पहले अपनी इंडक्शन की बॉडी में इसे फिट कर लेंगे। तो इसकी मैं लेग छोटी कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों अपने इंडक्शन की बॉडी में इसे फिट कर लेंगे। सबसे पहले इसका हमें सेंसर भी लगा लेना है और ये देख सकते हो इसे मैंने <clears throat> fit कर लिया है। और उसके बाद फ़ैन के वायर भी हमें लगा लेने हैं। और उसके बाद दोस्तों ये हमें पैनल कंट्रोल भी लगा लेना है इसमें। तो उसके बाद दोस्तों पैनल कंट्रोल लगा लेते हैं और उसके बाद दोस्तों हम इसमें Power Supply दे के देखेंगे। तो दोस्तों मैं इसमें Power Supply दे के देखता हूँ।
सबसे पहले सीरीज बल्ब में ही लगाएंगे। ये देख सकते हो मैंने सीरीज बल्ब में लगा दिया है और इसे ऑन करता हूँ तो ये हमारा ऑन हो गया और सीरीज बल्ब हमारा जल रहा है। दोस्तों सीरीज बल्ब से हमारे इंडक्शन का लोड नहीं उठेगा, तो इसे दोस्तों हम डायरेक्ट ही लगाएंगे। तो ये मैंने डायरेक्ट वाले स्विच में लगा दिया है और ये देख सकते हो ये हमारा कम बढ़ती भी स्पीड कर रहा है और ये हमारे बर्तन में से धुआं निकलना स्टार्ट हो गया है। तो ये दोस्तों हमारा बजाज का इंडक्शन बिल्कुल ओके हो गया है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।